हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप? I hope कि आप सब ठीक होंगे। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि PM Kisan Samman Nidhi की ई केवाईसी को कैसे कंप्लीट करते हैं। पिछली वीडियो में हमने आपको फिंगरप्रिंट द्वारा ई केवाईसी को कंप्लीट करना बताया था, लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको आधार ओटीपी द्वारा ई केवाईसी को कंप्लीट करना बताएंगे, कैसे आप अपनी PM Kisan Samman Nidhi की ई केवाईसी को कंप्लीट करोगे। साथियों, जिनकी ई केवाईसी कंप्लीट नहीं है उनकी किस्त रोक दी गई है। जैसे ही आप ई केवाईसी को कंप्लीट कर लेते हो तो आपकी जो PM Kisan Samman Nidhi की किस्त है वे आनी स्टार्ट हो जाएंगी। तो आज की इस वीडियो में हम आपको कंप्लीट प्रोसेस बताएंगे और आपको स्टेटस चेक करना ही बताएंगे कि आपकी ई केवाईसी कंप्लीट हुई है या नहीं हुई। तो आज की इस वीडियो को कंप्लीट एंड तक जरूर देखते रहना और जो साथी चैनल पर नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। सो गाइस, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज, आपको अपना क्रोम ब्राउजर खोलकर गूगल बार में आपको सर्च करना है PM kisan. जैसे ही आप यहां पर PM kisan टाइप करते हो, टाइप करने के बाद इसे सर्च करते हो तो आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरह का ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पर आपको PM Kisan Samman Nidhi का ऑफिशियली लिंक देखने के लिए मिल जाता है, आपको इसी के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर पीएम सम्मान निधि की ऑफिशियली वेबसाइट पर पहुँच चुके हो। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है ई केवाईसी का, तो आपको इसी ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस ऑप्शन पर क्लिक करते हो तो आप यहाँ पर ओटीपी बेस द्वारा ई केवाईसी को कंप्लीट कर सकते हो। आपको इस बारे कॉलम में अपना आधार नंबर डालना है। आपके आधार नंबर से जौन सा भी आपका मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर आपका एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी द्वारा आप अपनी ई केवाईसी को कंप्लीट कर सक, कर सकते हो। तो हम यहाँ पे सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। जैसे सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो गाइज हमारी जो ई केवाईसी है वह हमारी कंप्लीट हो रही है। आप जैसे यहाँ सर्च करोगे तो आपके मोबाइल फ़ोन पर एक ओटीपी जाएगा, आपको उस ओटीपी को यहाँ पर डाल देना। जैसे आप यहाँ पर ओटीपी को डालोगे तो आपकी जो OTP based ekyc है वहाँ वो आपकी कंप्लीट हो जाएगी। तो आपको दोबारा इस तरीके से यहाँ चेक करना है तो आपका यहाँ पर e KYC is already done दिखाएगा अगर आपकी ई केवाईसी यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगी तो। तो उसके बाद आपको यहाँ पे बैक आना है। बैक आने के बाद आपको अब अपना यहाँ पर स्टेटस को चेक करना है कि आपकी ई केवाईसी अपडेट हुई है या नहीं हुई। ये कि ई केवाईसी आपकी 10 से 15 दिन के अंदर यहाँ पर अपडेट हो जाती है। तो आपको दोबारा से बैक आना, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है आपका now your status का, तो आपको इस बारे ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर द्वारा अपना स्टेटस को चेक करना है कि आपकी ई केवाईसी कंप्लीट हुई है या नहीं। अगर आपके पास अपना रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है तो आपको यहाँ पर now your registration number के ऑप्शन पे क्लिक करके अब तो आपको यहाँ पर now your registration number के ऑप्शन पे क्लिक करके आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर निकाल लेना है। आप यहाँ से अपना मोबाइल नंबर द्वारा या आधार नंबर द्वारा रजिस्ट्रेशन को निकाल सकते हो। तो हम यहाँ पर मोबाइल नंबर के ऑप्शन पे क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद मोबाइल नंबर डालते हैं। आप अपने आधार नंबर द्वारा भी रजिस्ट्रेशन नंबर को प्राप्त कर सकते हो। तो हमने यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल दिया है। उसके बाद इस कैप्चा कोड को इसमें फिल करते हैं। तो आपको भी इसी तरीके से कर लेना। अगर आप अपने मोबाइल नंबर द्वारा निकालना चाहते हो तो उस पर क्लिक करके और हम आपको यहाँ पर गेट मोबाइल ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। उसके बाद हमारे मोबाइल फ़ोन पर एक ओटीपी गया है, अब आपको उस ओटीपी को इसमें फिल कर देना है। तो चलिए हमारे पास यहाँ पर ओटीपी आ चुका है, तो हम इस ओटीपी को इसमें फिल कर देते हैं। तो इसी तरीके से आपको भी यहाँ पर अपने ओटीपी को यहाँ फिल कर लेना है। अगर आप अपने मोबाइल नंबर द्वारा अपना रजिस्ट्रेशन नंबर निकालना चाहते हो तो उसके बाद आपको गेट डिटेल के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। जैसे इस पर क्लिक करोगे तो गाइज आप यहाँ देख सकते हो जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है वह यहाँ पर आ चुका है और यहाँ पर आगे नाम आ चुका है। तो आपको इस रजिस्ट्रेशन नंबर को नोट कर लेना है या आपको कॉपी करके रख लेना है। उसके बाद आपको बैक आना है और बैक आने के बाद आपको यहाँ से नाउ your registration वाले ऑप्शन पे फिर से क्लिक करना है। उसके बाद आपको इस वाले कॉलम में अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। तो हम इसमें रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देते हैं। उसके बाद जो कैप्चा कोड दिया हुआ है इस कैप्चा कोड को सेम इसी तरीके से आपको इसमें फिल कर देना है। तो हमने ये रजिस्ट्रेशन नंबर यहीं से now your now your registration number वाले ऑप्शन पे क्लिक करके ही निकाला है। तो अब आपको इस कैप्चा कोड को आपको गेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हो आपके मोबाइल फ़ोन पर एक ओटीपी और गया है। अब आपको उस ओटीपी को इस वाले कॉलम में फिल कर देना है। तो हम अपने मोबाइल फ़ोन को चेक करते हैं। चेक करने के बाद हमारे पास ओटीपी आ चुका है। आपको गेट डिटेल के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे आपके सामने जो आपकी प्रोफाइल है वह खुल के कुछ इस तरीके से आ जाएगी। अब आपको यहाँ पर एलिजिबिलिटी स्टेटस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो हम यहाँ पर एलिजिबिलिटी स्टेटस वाले ऑप्शन पे ये जो एरर आपको दिख रहा है आपको इस एरर पे यहाँ क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करोगे तो गाइज आप यहाँ पर देख सकते हो जो आपकी ई के वाई सी स्टेटस है वो आपका यस हो चुका है। तो गाइज आप अपनी यहाँ पर 10 से 15 दिन के बाद यहाँ चेक कर सकते हो आपका ये स्टेटस यस हो जाएगा और आपकी जो ई के वाई सी है वह कंप्लीट हो जाएगी। तो इस तरीके से आप अपनी आधार ओटीपी द्वारा ई के वाई सी को कंप्लीट कर सकते हो। I hope कि ये वीडियो हमारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करना और चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना।